Hello Dosto, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम दीपक है और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Apka HR Consultant में। दोस्तों, आज के video में हम लोग बात करेंगे TERMINATION के बारे में। इसके रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी एक video बनाया है जहां पे मैंने TERMINATION के बारे में पूरा detail में बताया। अगर आप लोगों ने उसको नहीं देखा तो उसको जाके देख लीजिएगा। आज के टॉपिक में हम लोग TERMINATION से रिगार्डिंग एक और चीज़ की बात करेंगे, वो है कि अगर आपको company terminate कर देती है या किसी को terminate कर देती है तो TERMINATION के बाद आप कैसे JOB ढूंढें, कैसे, कौन-कौन सी टेक्निक अपनाएं जिससे आप जो है JOB पा सकें TERMINATION के बाद। तो आज हम इसी के ऊपर जो है detail में बात करेंगे। और मैं यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, आप लोगों को डिस्करेज होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको company ने terminate किया है, बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे करोड़ों लोग हैं जिनकी नौकरियां जो है terminate होती हैं साल में, तो हारने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, JOB दोबारा से ढूंढी जा सकती है। तो आज हम लोग इसी के ऊपर बात करेंगे, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले TERMINATION के बारे में जान लेते हैं। TERMINATION के बारे में डेफिनेशन मैंने ऑलरेडी पुरानी video में बताया है, तो अगर ज़्यादा जानकारी चाहिए तो उसको जाके देख लीजिएगा। यहाँ पे मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। Termination from a job, sometimes it's called getting fired, laid off या डाउन साइजिंग। तो अगर आपको company ने फायर कर दिया है या लेड ऑफ करके निकाला है या डाउन साइजिंग करके निकालते हैं या किसी प्रकार से आपको निकाल दिया है और आपको तुरंत आपकी सैलरी दे दी है, आपका एफ एन एफ कर दिया है और आपको आने के लिए नहीं बोलती company में, that means you have been terminated. और आपको TERMINATION का लेटर भी आपको एक आध एक महीने के अंदर जो है आ जाता है। तो ये बेसिकली TERMINATION का मोटा-मोटा डेफिनेशन होता है, ठीक है। और TERMINATION के बाद जो है ना, जो एक employee है वो मेंटली तो फ्रस्ट्रेटेड होता ही है, साथ में वो फाइनेंशियली और इमोशनली भी बहुत ज़्यादा जो है फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है, क्योंकि फाइनेंशियली तो होना ही स्वाभाविक है, because आपकी JOB चली गई है, आप जो अर्निंग कर रहे थे वो आप अब नहीं कर रहे हैं। Then आपके पास लोन्स होते हैं, बाकी जो बिल्स हैं वो आपको चुकाने होते हैं, तो फाइनेंशियली तो आपकी कमर टूट जाती है अगर ऐसा हो जाता है। और इमोशनली बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो जाते हैं आप कि अरे यार क्यों कर दिया गया। और कई बार ऐसा होता है कि लोगों को पता नहीं होता कि क्यों इनको terminate किया गया। कई बार employee की भी गलती होती है, तो उस केस में चलिए employee को पता होता है कि क्यों निकाला गया, तो इतना इमोशनली स्ट्रेस वो नहीं होता है। लेकिन कई बार जो है पता ही नहीं होता कि क्यों निकाल दिया गया, अचानक से जो है company डिसाइड करती है कि आपको नहीं रखना है, वो नहीं रखना है। तो इस केस में जो है इमोशनली बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है वो पर्सन और मेंटली अनस्टेबल होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। तो ये आपके करियर के लिए भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकता है, जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया है, ठीक है। लेकिन TERMINATION जो है ना, ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा, TERMINATION जो है ये आपके लाइफ का एक छोटा सा हर्डल है। ऐसा नहीं है कि TERMINATION होने के बाद जो है आपकी लाइफ ख़त्म हो गई या कुछ हो गया या आपको JOB मिलेगी ही नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। TERMINATION जो है एक ब्लिप है या फिर एक हर्डल आप बोल सकते हैं या रोड ब्लॉक आप बोल सकते हैं आपके करियर में, जो कि बीच में आया था, आपने उसको पार कर लिया, that is it. आप जो है दूसरी JOB देख के एक अच्छा सा फ्यूचर आप बना सकते हैं।
कैसे? आपको हमेशा पॉजिटिव रहना पड़ेगा, प्रोएक्टिव रहिए। प्रोएक्टिव का मतलब है जो है अपने हिसाब से जो है ज़्यादा से ज़्यादा काम करिए, देखिए कि कहाँ पे आपको JOB मिल सकती है, कौन सी इंडस्ट्री में आपको JOB मिल सकती है, किस इंडस्ट्री के लिए आप सूटेबल हैं, कहाँ पे आपकी वैल्यूज़ मैच हो रही हैं, ये सारी चीज़ें आप करिए, ठीक है। एंड उसके बाद जो है आप अच्छे से बाउंस बैक करके एक अच्छी JOB, ड्रीम JOB ले सकते हैं, जहाँ पे आप अपना अच्छा सा करियर भी बना सकते हैं। तो वो आप लोगों को समझ में आया होगा। चलिए आगे अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि कैसे आपको दूसरी JOB मिलेगी, TERMINATION के बाद कैसे आपको JOB मिलेगी। वैसे तो मैंने बताया कि कैसे आपको JOB लेनी चाहिए, लेकिन TERMINATION के बाद आपको कैसी JOB मिलेगी, क्योंकि TERMINATION के बाद जैसे मैंने बताया कि मेंटली और आ, आ, क्या बोलते हैं फाइनेंशियली आप पूरी तरह से टूट चुके होते हैं, तो इस केस में आपको कैसे JOB ढूंढनी है। तो सबसे पहली चीज़, अगर आपको terminate किया गया, in case let's say employee की गलती है, तो उसको तो पता होगा कि क्या कारण थे, किस कारण से terminate किया गया, तो इमोशनली वो इतना डैमेज होगा नहीं। लेकिन जिसको बिना बोले निकाल दिया गया, फायर कर दिया गया, बोल गया कि बोला गया कि डाउन साइजिंग हो रही है, आपको इसलिए निकाला जा रहा है, कोई पर्टिकुलर रीजन नहीं दिया गया company के द्वारा, तो इस केस में जो है वो इमोशनली बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाएगा, मेंटली ब्रेकडाउन हो सकता है। तो इस केस में आपको क्या करना है, you need to take a breath, ठंडे दिमाग से सोचें और अपने जो इमोशंस हैं, क्योंकि गुस्सा भी उस समय बहुत आ रहा होगा, फ्रस्ट्रेशन होगी, गुस्सा होगा, उसको ना चैनलाइज करें और शांत रहें। मैं इतना ही बोलूँगा, क्योंकि आप जो फ्रस्ट्रेशन है, अगर आप फ्रस्ट्रेशन को अपने मैनेजर के ऊपर जाके निकालेंगे या टीएल के ऊपर जाके निकालेंगे, देखिए इसमें उनका कोई नुकसान नहीं है, उनकी JOB ऑलरेडी है, आप इससे कुछ कर नहीं पाएंगे। बेटर है कि जो आपके साथ हुआ है उसको आप, जो आपके इमोशंस है उसको अपने अंदर ही दबाए रखें और उसको जो है बेटर जगह यूज़ करें JOB ढूंढने में, ना कि यहाँ पे वेस्ट करें। तो गुस्सा करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, शांत रहें, इत्मीनान से जो है आ, अपना सामान उठाएं, घर आ जाएं, देन उसके बाद दोबारा से जो है JOB ढूंढने की कोशिश करें। तो इससे क्या आप मेंटली स्टेबल रहेंगे, ये पहली चीज़ है। दूसरा, understand why you were let go. अगर आपको निकाला जाता है, आपको पता नहीं है कि क्यों निकाला गया, आप जो है शांत तरीके से आप अपने मैनेजर से जाके पूछ सकते हैं क्या कारण था, किस कारण से निकाला गया, टीएल से बात कर लें क्यों निकाला गया। अगर टीएल और मैनेजर से रिस्पॉन्स नहीं मिलता है क्यों निकाला गया, एचआर तो है ही, एचआर के पास जाएं, एचआर से बात करें कि किस कारण से जो है मुझे निकाला गया, उनके पास आंसर्स होते ही हैं। एचआर के पास जाके अच्छे से बात करें किस कारण से निकाला गया, क्यों निकाला गया, आ, क्या और किया जा सकता था, तो ये सारी चीज़ें आप बात करें ताकि आपको पता लग जाए कि क्यों आपको निकाला गया। देन अगला पॉइंट आता है जब आप घर पहुंचते हैं, ठंडे दिमाग से अपना रिज्यूमे जो है अपडेट करें। देखिए कि आपके रिज्यूमे में कोई गलती तो नहीं है, अगर उस वो गलती है तो उसको सुधारें। आपने जहां अभी यहाँ काम किया है तो यहाँ पे काम किया होगा तो कुछ नई चीज़ें भी सीखी होंगी, उन चीज़ों को इसमें इंक्लूड करें।
तो रिज्यूमे अपडेट करने के बाद और अगली चीज़ होती है अपना लिंक्डइन प्रोफाइल। देखिए, अगर आप लोगों का लिंक्डइन प्रोफाइल नहीं है तो मैं तो यही बोलूँगा कि लिंक्डइन प्रोफाइल बना लें, क्योंकि लिंक्डइन प्रोफाइल बहुत ही ज़्यादा काम की चीज़ है। आजकल के समय आपके पास होना चाहिए। ये एक प्रोफेशनल नेटवर्किंग साइट है जहाँ पे आप अलग-अलग प्रोफेशनल्स से जो है कनेक्ट हो सकते हैं। यहाँ पे भी आपको JOB मिलने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो लिंक्डइन प्रोफाइल बना लें और वहाँ पे जो है अपडेट कर दें अपनी प्रोफाइल। तो रिज्यूमे बन गया आपका, लिंक्डइन प्रोफाइल आपने अपडेट कर दी। नेक्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है जो मैं हमेशा बताता हूँ वो है कि आपके पास नेटवर्किंग होनी चाहिए अच्छे खासे लोगों की। अगर आपने काफ़ी समय तक जो है पाँच साल छः साल company में काम कर लिया तो आपके पास नेटवर्किंग अच्छी खासी होगी। तो जो नेटवर्किंग है उसको लेवरेज करें। अब नेटवर्किंग का लेवरेज करने का मेरा मतलब है कि नेटवर्किंग से मेरा मतलब है कि आपके पास अलग-अलग दोस्त होंगे, दूसरी company से आपके दोस्त बने होंगे, आ, दोस्त से दोस्त बने होंगे। तो नेटवर्किंग होती है तो वहाँ से आप कनेक्शंस निकालें, बोलें कि यार मेरी अभी भी JOB गई है, और बताने से बिल्कुल भी ना झिझकें क्योंकि आपकी अभी आपको अभी JOB की ज़रूरत है। उनको बताएँ इस कारण से JOB चली गई है, क्या आप मुझे JOB दिला सकते हैं या कहीं पे मेरा रेफरेंस आप दे सकते हैं जहाँ पे JOB लग सकती है। तो लेवरेज करें अपने जो नेटवर्क है आपके पास। देन नेक्स्ट है अपनी इंटरव्यू स्किल्स को प्रैक्टिस करें, क्योंकि आपने इंटरव्यू नहीं दिया है काफ़ी समय से। बेटर है कि जो आपने पहले इंटरव्यू दिए होंगे उनको एनालाइज करें कि कहाँ क्या गलती हो सकती थी, क्या मैं ठीक कर सकता था। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है इंटरव्यू की प्रैक्टिस करें। और इंटरव्यू प्रैक्टिस करने के का तरीका क्या होता है, अपने दोस्त के साथ बैठ के इंटरव्यू की प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्या क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं, वो अपने दोस्त को बोल दें कि वो क्वेश्चंस आपसे पूछे एंड then you reply. और अगर आपके पास दोस्त नहीं है ज़्यादा, देन जो है खुद से ही प्रैक्टिस करें। तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको कॉन्फिडेंस आएगा। Then be patience and persistent. Patience का मतलब ये है कि आपको जो है पेशेंस रखना है अपने अंदर और शांत रहें, इत्मीनान से JOB ढूंढते रहें और परसिस्टेंट रहें। परसिस्टेंट का मतलब जो है कंसिस्टेंट रहें और कंटिन्यू कंटिन्यूटी बना के रखें। ऐसा नहीं है कि आपको जो है एक हफ्ते बाद JOB नहीं मिली तो अरे आप थक गए, हार मान लिया आपने, ऐसा नहीं करना है। आपको कंटिन्यूटी बना के रखनी है, देर सवेर जो है JOB आपके पास आ ही जाएगी। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं इसी प्रकार के नए नए कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा दोस्तों। बस अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिएगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद दोस्तों।